जन्मदीन पर यूवक ने दुरगटना में गायल महिला को दिया रक्त पिछले तीन दिन से नीजी अस्पिताल में भरती थी महिला खून की कमी के चलते नहीं हुआ था ओप्रेशन पाटी नगर के यूवा पत्रकार कमल खरते द्वारा बुद्वार को अपने 27 वे जन्मदीन के अवसर पर जीला अस्पिताल पहुचकर रक्तदान किया गया उन्होंने बताया कि वे पहली बार रक्तचाप किया रक्तदाता यूवक ने बताया कि अली राश्पूर जीले के जोबट तहसिल के गाउं गुजरी निवासी महिला रमा भाई पती नर्पत चोहान पिछले थीं दिन से निजी अस्प्ताल बाला जी में भरती थी घायल रमा भाई के भाई मनोहर सिंग बीडे ने बताया कि मोट्र स्याक्र पर सवार बहन को बस ने टक्कर मार दी घटना में बहन रमा का पेर फेक्चर हो गया था इलाज के लिए इमर्जेंसी वाहन से निजी इस्पिताल में भरती कराया गया था लेकिन पेर में हड़ी टूट ने डॉक्टरों ने ऑपरेशन करने की बात कही इसके बाद जब ब्लड चेकप कराया गय तो रक्त की कमी होना पाया गया डॉक्टर ने कहा कि जब तक रक्त नहीं मिलता ओपरेशन नहीं कर सकते ह। इसके बाद पिछले तीन दिनों से रक्त के लिए इदवदर भटक रहे थे लेकिन रक्त नहीं मिल रहा था रक्त दाता कमल ने बताया कि जैसे ही मुझे सूशना मिलते ही जिला ब्लड बैंक पहुचकर महिला के लिए रक्त दान किया बताया जा रहा है कि चर्चित युवा हर साल अपने जन्मदीन को यादगार बनाता है पिछले साल कोरोना काल में ऑक्सिजन की कमे को देखते हुए अपने 26 वे जन्मदीन पर 26 विभिन किश्म के पोधर रोपे थे इस बार अनोखी पहल कर जरूरत मंद की मदद की युवा कहरते ने बताया कि प्रतेक वेक्ति को जरूरत मंद मरिजों के लिए आगे आकर रक्तदान करना चाहिए इसके बाद उनी से प्रेरित होकर युवक मुकेश सस्ते ने भी पहली बार उसी समय ग्राम गोडी निवासी बुजुर्ग महीला के लिए रक्तदान किया इस दोरान बिर्शा मुंडा रक्तदान समिती सदस्य पंचलाल बड़े राकेश सस्ते आकाश रावस सहाराम सस्ते विजय निकुम्ब प्रेविन सोनी सावन चोहान भी उनके साथ मोजूद थे